Hello friends, welcome and welcome back to my channel. मैं हूं sanskriti singh और मेरे चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो आज का जो हमारा वीडियो है, इस वीडियो में मैं लेके आई हूँ आप लोग के लिए एक सॉफ्ट ग्लैम मेकअप लुक और उसके साथ मैं आप लोगों को बताऊंगी कि आप लोग अपने जो काजल है उसे थिक काजल को किस तरीके से अप्लाई करना है आंखों में। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करें। उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को क्लिक कर दें, जिससे कि मेरी वीडियो की नई नई नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। और अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो अपने फ्रेंड्स फैमिली के साथ सभी के साथ शेयर करें। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
पहले मैं यहाँ पे ले रही हूँ ओपल का मॉइस्चराइज़र क्रीम। आप लोग कोई भी मॉइस्चराइज़र यूज़ कर सकते हैं और अपने जो स्किन है, फेस है, उसे मॉइस्चराइज़ करके इस तरीके से लगाना है। उसके बाद मैं यहाँ पे यूज़ करूँगी एन वाई का फेस सीरम, जो कि हमारे फेस को, स्किन को फ्रेश बनाएगा एंड पफरिंग करेगा, और जो कि सिलिक सैलिसिलिक एसिड के साथ और टी ट्री ऑयल के साथ है, हमारे जो फेस है उसे ग्लोइंग बनाता है। इस तरीके से लगा लेना है two and three drop of serum को इस तरीके से। उसके बाद मैं यहाँ पे ले रही हूँ एन वाई का प्राइमर, जो कि हमारे बेस को अच्छी तरह से सेट करके रखेगा और हमारा जो मेकअप है वो अच्छा नेचुरली रहेगा और हाइड्रेट करता है हमारे स्किन को। लाइट एंड वेट फार्मूला होता है और इसका जो है कि हमारे जो पोर्स हैं उसे मिनिमाइज़ भी करता है, हमारे स्किन को स्मूथ करता है। उसके बाद मैं यहाँ पे ले रही हूँ रेड कलर की लिपस्टिक और अपने आइज़ के नीचे इस तरीके से इसे जो है लगा लूँगी फोरहेड पर, जहाँ जहाँ हमारे स्किन पे ब्लैक ब्लैक है वहाँ पे इस तरीके से लगा लेना। उसके बाद मैं यहाँ पे ले रही हूँ एन वाई का कंसीलर एंड फाउंडेशन और इसे अपने नोज़ पे और लिपस्टिक के ऊपर और इस तरीके से चिक्स पे और फोरहेड पे इस तरीके से जॉ लाइन पे अपने चिक्स पे एंड फोरहेड पे अप्लाई कर लूँगी इस तरीके से। उसके बाद मैं यहाँ ब्यूटी ब्लेंडर से इसे जो है कि अच्छे से ब्लेंड कर लूँगी। और आप लोग याद रखें, जब भी आप लोग मेकअप करें अपने ब्यूटी ब्लेंडर को वॉश कर लें, उसमें जो भी पानी है उसे अच्छी तरह से निकाल लें। इस तरीके से अच्छी तरह से ब्यूटी ब्लेंडर से हमें जो है कि ब्लेंड कर लेना है। इस तरीके से ब्लेंड कर लेना है। उसके बाद मैं यहाँ पे ले रही हूँ सेवन सीड्स का लिक्विड पीएल हाईलाइटर और इसे इस तरीके से लेना है और अपने चिक्स पे, नोज़ पे एंड फोरहेड पे इस तरीके से लेके इसे जो है कि इसके ऊपर मैं ले रही हूँ Lakme C C nine two five cream और इसे इस तरीके से इसे भी लगा लेना है। इस तरीके से लगाने के बाद मैं फिर से यहाँ पे लिपस्टिक ले रही हूँ और इस तरीके से लिपस्टिक को इस तरीके से लगा लूँगी। उसके बाद हमारा जो हाइलाइटर क्रीम एंड लिपस्टिक है उसे इस तरीके से ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से ब्लेंड कर लेना है।
अच्छी तरह से ब्लेंड कर लेना है। मैंने लिपस्टिक की एंड हाइलाइटर की और क्रीम को इस तरीके से यूज़ इसलिए किया कि हमारी जो स्किन है वो शाइनिंग एंड पिंक पिंक लगेगा। उसके बाद मैंने यहाँ लिया है ब्राउन कलर का लिप लाइनर एंड उसे इस तरीके से थ्री बनाते हुए लगाना है और इसे भी ब्रश की हेल्प से जो है कि इस तरीके से ऊपर की साइड में ब्लेंड कर लेना है इस तरीके से। उसके बाद मैंने यहाँ पे लिया है पर्पल का कॉम्पैक्ट और इस तरीके से लेके स्पंज की हेल्प से मैं अपने अंडर आइज़ पे इस तरीके से लगा लूँगी। इस तरीके से लगा लेना अपने जॉ लाइंस पे भी इस तरीके से। उसके बाद इस, इसे लगाने के बाद हमने यहाँ पे लिया है लिप बाम को। हम अपने जो लिप है उसे हाइड्रेट करने के लिए मैंने यहाँ पे ब्लू हेवन का लिप बाम लिया है। आप लोग कोई भी लिप बाम यूज़ कर सकते हैं जो हम लिपस्टिक अप्लाई करें वो ज़्यादा केकी ना लगे। उसके बाद मैं अपने आईब्रोज़ को फिल करूँगी। इस तरीके से अपने आईब्रोज़ को जो है कि फिल कर लेना है अच्छी तरह से। आईब्रोज़ को फिल कर लेना इस तरह से। आईब्रोज़ को फिल करने के बाद मैं यहाँ पे ले रही हूँ ब्रश और ब्रश की हेल्प से इस तरीके से आईब्रोज़ को जो है कि कॉम कर लेना है। उसके बाद मैं यहाँ पे ले रही हूँ पिंक कलर का आई शेडो और अपने आइज़ की मेकअप की और हम लोग चलते हैं। पिंक कलर का आई शेडो लिया है और इस तरीके से हमें अपने आइज़ पे अप्लाई करना है और इसे अच्छी तरह से ब्लेंड कर लेना है। इस तरीके से ब्लेंड कर लेना है अच्छी तरह से। उसके बाद मैं यहाँ पे ले रही हूँ वाइट कलर का आई शेडो और उसे इस तरीके से फिंगर से इस तरीके से अपने आइज़ पे लगा लेना है। उसके बाद जो इस वीडियो में मैं आप लोग को बताने जा रही थी कि आप लोग थिक आई काजल को किस तरीके से अप्लाई करें, तो आप लोग को एक काजल लेनी है जो कि डार्क कलर की हो और इस तरीके से अपने आइज़ में लगाना है। इस तरीके से अपने लोअर आईलिड पे इस तरीके से लगाना है और आप सिर्फ इसे अंदर आइज़ पे ही आईलिड पे लगाएं, उसे बाहर ना लगाएं, जो कि थिक आईलाइनर अगर आपको लगानी है तो। और इसे ऊपर की ओर जो हमारे आइज़ है उसे भी इस तरीके से उठाना है और इस तरीके से लगाना है इस तरीके से। उसके बाद हमारा जो काजल है वो लग गया है। उस तरीके हम लोग जो पाउडर लगाया था उसे ब्रश की हेल्प से सेट कर लेना है पाउडर को। उसके बाद मैं यहाँ पे लगाऊंगी आईलाइनर। आईलाइनर को है इस तरीके से लगा लेना है।
आईलाइनर को लगाने के बाद मैं यहाँ पे फेक आईलैशेस जो हैं अब लगा ली हूँ ऑफ़ कैमरा में। उसके बाद मैं यहाँ पे मस्कारा लगा रही हूँ और इयरिंग्स मैंने पहन ली है। उसके बाद मैं यहाँ पे लूँगी ब्लैक कलर की बिंदी और इसे लगा लूँगी। उसके बाद हम लोग चलेंगे लिपस्टिक अप्लाई करेंगे, क्योंकि हमें काजल लगाया है तो उसके साथ कोई भी डार्क कलर की लिपस्टिक अच्छी नहीं लगेगी, तो म्यूट कलर की लिपस्टिक लें और पहले अपने जो लिप्स है उसे लिप लाइन कर लें इस तरीके से और फिर लिपस्टिक को लगा लें। लिपस्टिक को लगाने के बाद मैं यहाँ पे लिप ग्लॉस लगा रही हूँ इस तरीके से। उसके बाद हम लोग को फिर से लेना है हाइलाइटर एंड इसे अपने चिक्स पे इस तरीके से, नोज़ पे एंड इस तरीके से फोरहेड पे और इसे अपने फिंगर की हेल्प से जो है कि इस तरीके से मिक्स कर लेना है। इस तरीके से अच्छी तरह से इसे जो है फिंगर की हेल्प से ब्लेंड कर लेना है हमें। उसके बाद हम लोग चलते हैं हेयर स्टाइल की और हेयर स्टाइल की और मैंने आप लोगों के लिए एक बन बनाया, सिंपल सा एक पोनी कर लेनी है हमें, इस तरीके से पोनी कर लेनी है। उसके बाद अपने जो पोनी किया उसे राउंड राउंड करना है और सिंपल सा एक बन कर लेना है हमें इस तरीके से और इसे सिक्योर कर लेना है जोड़े पिन की हेल्प से। और इस तरीके से हमारे जो बाल हैं इस तरीके से अपने बाल को निकाल लेना है। तो हमारा जो मेकअप है वो कंप्लीट हो चुका है।